आइए अब हम संख्याओं को वर्ग करने की एक और विधि के बारे में पढ़ते हैं। इस विधि का नाम है आनुरूप्येण विधि। अनुरूप्येण विधि। यहाँ पर आपकी पुस्तक में जो उदाहरण दिया हुआ है वो 27 नंबर का उदाहरण है। उदाहरण 27 और इसमें जो संख्या दी हुई है वो है चौंसठ। आपको चौंसठ का वर्ग करना है। यहाँ पर जिस तरीके का इस्तेमाल किया गया है वहाँ पर इन दोनों संख्याओं को दो हिस्से में बांट दिया है। चौंसठ एक भाग इसका छः है और दूसरा भाग चार है। और ये कह रहा है कि ये इकाई का हिस्सा है और ये दहाई का हिस्सा है। और इनको हल करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ जो बात कह रहा है, तरीका जो बताया जा रहा है वो इस तरह का है कि हम यहाँ पर तीन खंड प्राप्त करेंगे। जो पहला खंड होगा वो इसके वर्ग के रूप में होगा, तो चार का वर्ग यहाँ हम लिखेंगे, और जो बीच का हिस्सा होगा वो इन दोनों संख्याओं के गुणनफल का दुगना होगा, यानी छः गुणित चार और फिर इनका दुगना। और जो ये जगह होगी वहाँ पर हम लिखेंगे पहली वाली संख्या, मतलब छः का वर्ग। इस तरह से हम इसको यहाँ लिख रहे हैं। और जब परिणाम हमको मिलेगा उसमें हमको ये ध्यान रखना है कि ये केवल इकाई के स्थान होगा, और यदि यहाँ पर एक से अधिक संख्याएँ प्राप्त हो रही हैं तो उसमें एक दहाई होगी और इसको हमको यहाँ शिफ्ट करना होगा, यहाँ ट्रांसफ़र करना होगा। और ये पूरा का पूरा जो परिणाम हमको प्राप्त होगा वो केवल उसमें से हम दहाई का अंक लेंगे। हालांकि ये पूरी की पूरी दहाइयाँ होंगी, लेकिन अगर दहाई नौ से अधिक होती है इसका मतलब उसमें एक सैकड़ा भी शामिल हो जाता है, तो सैकड़े को हम यहाँ शिफ्ट करेंगे, यहाँ रूपांतरित पक्षांतरित करेंगे, हटाएंगे वहाँ से। तो आप देखिए हमको क्या क्या संख्याएं मिल रही है। हम चार का वर्ग किए तो यहाँ पर इस खंड में हमको मिला सोलह, जिसमें छः इकाइयाँ और एक दहाई है, तो दहाई यहाँ भेजनी होगी हमको। और यहाँ देखिए दो गुणित छः बारह, बारह गुणित चार यानी अड़तालीस। इस अड़तालीस में अड़तालीस दहाइयाँ तो हैं, लेकिन आठ दहाइयों के साथ चार सैकड़ा भी है, ऐसा भी आप कह सकते हैं। और तीसरी संख्या जो मिल रही है वो सैकड़े में, वो छः का वर्ग है जो छत्तीस के बराबर है। यहाँ छत्तीस सैकड़े हैं जिसमें छः सैकड़ा और तीन हज़ार है, ऐसा भी आप कह सकते हैं। तो अगली बार जब हम लिखेंगे तो ये जो एक है वो इस खाने में चला जाएगा और अड़तालीस के साथ जुड़ के उनचास हो जाएगा। और अगली बार जो अगला जो पद होगा उसमें ये जो चार है, ये जो हमको नई संख्या यदि मिलती है तो उसमें से ये वहाँ आगे चला जाएगा और हमको परिणाम मिलेंगे। चलिए इसको हम यहाँ पर लिख के देखते हैं क्या मिलता है। एक बार फिर से इसको लिख लें। हमें तीन हिस्से मिले हैं। पहली सबसे बाईं तरफ़ छत्तीस, बीच में अड़तालीस और यहाँ पर हमें मिला है सोलह। और हमको मालूम है कि यहाँ से एक एक संख्या हमको एक जगह रखनी है तो यहाँ से इस एक को हमने हटाया और यहाँ ले लिया उसको, और यहाँ एक को लाने पर उनचास हुआ तो यहाँ से चार को हम यहाँ लेके जाएँगे तो हमारी नई परिस्थिति बनेगी इस तरह से। यहाँ हमें मिला छत्तीस, यहाँ अड़तालीस था जो एक के साथ मिलकर उनचास हुआ, यहाँ केवल छः बचेगा, यहाँ पर आठ था और ये एक यहाँ आके जुड़ गया। तो अब हम लिख सकते हैं इसको कि यह हुआ उनचास और इस उनचास में से ये चार यहाँ चला जाएगा तो ये नई स्थिति मिलेगी छत्तीस धन चार। छत्तीस धन चार यहाँ लिख लें हम, छत्तीस धन चार और यहाँ हमें चार के भेज देने के बाद यहाँ सिर्फ़ नौ बचा और यहाँ बचा सिर्फ़ छः और यहाँ हमको मिल रहा है चालीस। तो अब हम परिणाम लिखेंगे यहाँ छः, यहाँ नौ और यहाँ चालीस। चार हज़ार छियानवे, ये हमें जो परिणाम मिला वो बताता है कि ये चौंसठ का वर्ग है। एक बार फिर से इन चीज़ों को आप गौर से देखिए। यहाँ हमने जो संख्या दी हुई थी चौंसठ, उसे हमने दो हिस्से में लिखा, एक तरफ़ छः और चार, यानी हमने उसकी इकाई और दहाई को अलग अलग कर दिया। और जब हम इसको हल कर रहे हैं तो हम लिख रहे हैं यहाँ संख्या इकाई की संख्या का वर्ग, हमने चार का वर्ग लिखा और यहाँ हमने दोनों संख्याओं को गुणा करके उसका दुगना किया और यहाँ हमने ये जो दूसरी संख्या थी जिसको हम छः के रूप में यहाँ देख रहे हैं उसका वर्ग किया और इनको फिर हम हल करते गए। हमने केवल इतने ध्यान रखा कि हर स्थान पर केवल एक अंक होगा, यहाँ इस खाने में इकाई लिखी जाएगी, यहाँ सिर्फ़ दहाई लिखी जाएगी और यहाँ सैकड़ा हज़ार या जो भी आगे आता वो लिखा जाएगा। तो जब हमने इसको हल किया तो हमें यहाँ पर सोलह मिला और इनको जब हमने हल किया तो हमें अड़तालीस मिला और यहाँ छत्तीस मिला। अब हम इस एक को यहाँ लेके आएँगे और चार को यहाँ लेके जाएँगे तो हमको इस तरह से प्राप्त होगा कि जब यहाँ से एक को हमने हटाया तो यहाँ सिर्फ़ छः बचा और वो एक अड़तालीस के साथ मिलकर उनचास हुआ और ये जो चार था, जो उनचास दहाई का चार सैकड़ा वाला हिस्सा दिखा रहा था, वो उठ के यहाँ चला गया जो छत्तीस सैकड़े के साथ। तो नई स्थिति हमको मिली, यहाँ से सिर्फ़ छः बचा, यहाँ से ये नौ बचा और चार को यहाँ जब हमने छत्तीस के साथ जोड़ा तो चालीस हुआ। तो इस तरह से जो हमको संख्या मिली उसमें हमें इकाई में छः, दहाई में नौ, सैकड़े और हज़ार में क्रमशः शून्य और चार मिले और जो संख्या हमें मिली वो मिली चार हज़ार छियानवे। ये जो चार हज़ार छियानवे है वो आपकी संख्या है जो दी हुई थी चौंसठ, उसका वर्ग है। आप वैसे भी चौंसठ में चौंसठ का गुणा करिए या जिन तरीकों का आपने अभी इसके पहले सीखा है उनका इस्तेमाल करके देखिए क्या चौंसठ का वर्ग इतना ही आता है जितना इस तरीके से आपको मिला। कोशिश कीजिए।